अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, Sajal Aly बहुत जल्द टीवी स्क्रीन पर अनकही के बाद कम बैक कर रही हैं और कहा जा रहा है कि इनके मुकाबिल एक बार फिर से बिलाल अब्बास होंगे, जबकि ड्रामे में विलन का रोल शहरियार मुनव्वर सिद्दीकी अदा करेंगे। तो फिर देखिएगा कि इन तीनों का कोलैबोरेशन कैसा रहता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर टेन, यकीन का सफ़र। यकीन का सफ़र एक ऐसा ड्रामा था जिसने Sajal Aly को एक घरेलू नाम बनाया और इस ड्रामे की कामयाबी के बाद वो जल्द ही मुल्क की सबसे ज़्यादा मकबूल अदाकाराओं में से एक बन गईं। डॉक्टर ज़ूबिया के किरदार में उन्हें नाजरीन की बहुत पजीराई मिली। इसके अलावा साथी अदाकार अहद रज़ा मीर के साथ इनकी ऑन स्क्रीन जोड़ी भी बहुत मकबूल हुई। ये ड्रामा जिसे फ़रहत इश्तियाक ने लिखा था, अब भी हालिया दिनों में बेहतरीन पाकिस्तानी टीवी ड्रामों में से एक समझा जाता है। समाजी राब्ते की वेबसाइट्स पर ड्रामे को फॉलो करने वाले पुरस्कार तेज़ी से बढ़ने का मतलब ये था कि नाजरीन हर हफ्ते ये जानने के लिए बेताब होते थे कि डॉक्टर ज़ूबिया का मुस्तकबिल क्या है। नंबर नाइन, आंगन। खदीजा मस्तूर के उर्दू नावल आंगन से मखूज़ इस ड्रामा सीरियल आंगन में Sajal ने छम्मी के किरदार को हकीकत का रूप दिया। अहद रज़ा मीर, एहसन खान, मावरा हुसैन, सोनिया हुसैन और हीरा मानी जैसे सितारों के साथ अदाकारी ने वाकई Sajal को उनकी सबसे यादगार परफॉर्मेंस देने में मदद की। इस ड्रामे की हिदायतकारी मोहम्मद एहतशामुद्दीन ने की और कुछ तकनीकी महाज़ों पर मुश्किलात के बावजूद भी वो कास्ट में शामिल तमाम लोगों की ताकतवर अदाकाराना सलाहियतों को पेश करने के लिए एक मौसर रहनुमा के तौर पर कामयाब रहे। ये पहला मौका था जब नाजरीन ने Sajal को एक ऐसे ड्रामे में अदाकारी करते हुए देखा था जिसमें उनके किरदार की कहानी माजी में पेश आने वाले हालात के सबब मुतासिर हुई थी। बिलाशुबा Sajal को उनकी अदाकारी पर खूब पजीराई मिली थी। नंबर एट, अलिफ। उमैर अहमद के नावल अलिफ को जिंदा करने वाली Sajal और हमज़ा की ऑन स्क्रीन जोड़ी को देखने के लिए नाजरीन बेचैन थे। कई अदवार पर मुबनी इस कहानी ने कराची से लेकर तुर्की तक कई दहाइयों, मुकामात और मौज़ूआत को अबूर किया। मरकज़ी अदाकारों बशमूल एहसन खान और कुबरा खान की अदाकारी ने शायकीन को बहुत मुतासर किया। मौजूदा दौर में बनने वाले ड्रामों के मुकाबले इसे ज़्यादा पजीराई इसकी रूहानियत पर मुबनी कहानी के सबब हासिल हुई। सीरियल के मरकज़ी किरदारों कल्ब मोमिन और मोमिना के गिर्द कहानी घूमती है। फिल्म इंडस्ट्री और शोबिज़ की चकाचौंध के पस मंज़र में बनाई गई इस कहानी में दोनों मरकज़ी किरदार अपनी अलग राहों पर अपना मकसद हयात तलाश करते दिखाई देते हैं। मंजिर सहबाई, हमज़ा अली अब्बासी, Sajal Aly और सलीम मिराज की अदाकारी इसमें देखने से ताल्लुक़ रखती है। प्रोडक्शन एपिक एंटरटेनमेंट ने की है। नंबर सेवन, धूप की दीवार। धूप की दीवार एक हिंदुस्तानी प्रोडक्शन हाउस की पेशकश और जी फाइव पर नशर होने वाली ये वेब सीरीज़ सरहद के मुखालिफ सिमतों पर एक ही सानहे में फंसे दो अफराद की अलमनाक कहानी पर मुबनी है, जिसने फौरी तौर पर नाजरीन को मुतासर किया। Sajal ने एक पाकिस्तानी लड़की का किरदार अदा किया जिसका ताल्लुक एक फ़ौजी ख़ानदान से था और जिसके वालिद भारतीय फोर्सेस के साथ झड़प में शहीद हो गए थे। अहद रज़ा मीर ने एक हिंदुस्तानी लड़के का किरदार अदा किया जिसके वालिद की उसी मुकाबले में मौत हो गई थी। हसीब हसन की हिदायतकारी में इस सीरीज़ ने बड़ी नरमी और जज्बात के साथ मौजू को एक गैर मामूली अंदाज में पेश किया।
उमैर अहमद की लिखी कहानी को इस वेब सीरीज़ की कामयाबी की वजह कहा जा सकता है। नंबर सिक्स, सिन्फ़ आहन। अहद वफा की शानदार कामयाबी के बाद सिन्फ़ आहन मुख्तलिफ पस मंज़र से ताल्लुक़ रखने वाली छः लड़कियों की कहानी है, जिन्होंने पाक फ़ौज में शमूलियत का फ़ैसला किया। उमैर अहमद की तहरीर इस ड्रामे के आगाज़ में किरदारों की मुसल्लह फ़ौज में शामिल होने से पहले की ज़िंदगियों की अक्कासी की गई है और इस बात की खोज की गई है कि उन्हें अपनी कौम की खिदमत करने के लिए किन अवामिल ने मजबूर किया। फ़ौज में शमूलियत के बाद कहानी के किरदारों को दरपेश चैलेंजेस और मुश्किलात पर मुबनी मनाजिर देखने को मिलते हैं, जिनसे इस अदारे में शामिल होने वाला हर इंसान गुजरता है। कुदरती तौर पर इस ड्रामा सीरियल के बारे में जो चीज़ सबसे ज़्यादा मुनफरिद थी वो ये थी कि उसने एक ऐसी कहानी सुनाने के लिए एक मुनफरिद नुक्ता नज़र अपनाया जिसे अगर मर्दाना नुक्ता नज़र से सुनाया जाए तो बहुत आम मालूम होता। नदीम बेग की हिदायतकारी में बनने वाले इस सीरियल में Sajal, कुबरा खान, युमना ज़ैदी, रमशा खान और सारा यूसुफ ने अदाकारी के जौहर दिखाए हैं। नंबर फाइव, गुले राना। ड्रामा सीरियल गुले राना एक मुतवस्सित घराने की कनात पसंद लड़की की कहानी है जो अपने वालिदैन के इंतकाल के बाद अपने ताया के घर में रहती है। गुले राना अपने दूसरे कज़न से बिल्कुल मुख्तलिफ मिजाज की है, जो तालीम के साथ साथ अपनी रवायात, रहन सहन और ख़ानदानी इकदार का भी ख्याल रखती है। गुले राना के बरक्स उसका कज़न अदील एक खुद पसंद और घमंडी शख्सियत का मालिक है, जो लड़कियों को खुद से कमतर तसव्वुर करता है। उसकी नज़र में लड़कियाँ सिर्फ वक्त गुजारी और तफरीह का सामान होती हैं। अदील किसी ऐसी लड़की से शादी करना चाहता है जो सिर्फ घर संभाले और उसके मामलात में दखल अंदाजी ना करे। उसे गुले राना की सादगी और कनात पसंदी भा जाती है। नंबर फोर, और अंग्रेज़ा। और अंग्रेज़ा में Sajal Aly ने सस्सी का रोल प्ले किया है। सस्सी ख़याम सानी नामी एक शायर की बेटी है। ये किरदार Sajal Aly ने बहुत खूबसूरती और महारत से अदा किया है और अवाम में काफ़ी मकबूलियत का हामिल रहा। मगर दरअसल सस्सी की सच्ची और हैरान कुन कामयाबी ये है कि पाकिस्तानी स्क्रीन पर एक दफ़ा फिर औरत हंस रही है और गौर कर रही है और अपने ज़बान बयान से एक किरदार है, एक कहानी है, एक सोच है। महज एक रुसवा औरत या एक दुखियारी दर्द की मारी नारी नहीं। सस्सी के किरदार में जो गम गुस्सा है उसका ताल्लुक माशरे में मौजूद दोगले मयार से है। उसका बाप एक फिल्म की हीरोइन से मोहब्बत करता है और सस्सी की नज़र में उसका बाप उसका आइडियल है। सस्सी की माँ एक खामोश सी, सहमी हुई सी घरेलू औरत है और सस्सी की पुरजोर कोशिश और तमन्ना यही है कि वो अपनी माँ जैसी हरगिज़ ना हो। जो मोहब्बत उसकी माँ उसके बाप से करती है, सस्सी को उस तरह की मोहब्बत से कोई लगाव नहीं। बादशाह और गुलाम की मोहब्बत उसके नज़दीक बेकार है। सस्सी की आइडियल मोहब्बत भी अपने बाप की मोहब्बत जैसी है जो वो एक हीरोइन से करता है। नंबर थ्री, ये दिल मेरा। ड्रामा सीरियल ये दिल मेरा में Sajal Aly ने ऐना का रोल प्ले किया। ऐना एक ताकतवर बिजनेस टाइकून मीर फारूक ज़मान की इकलौती बेटी है। वो केमिकल इंजीनियरिंग की तालिबा है और एक आयल इंडस्ट्री से अपनी इंटर्नशिप मुकम्मल करने का इरादा रखती है, जिसका नाम उसके सीईओ ईमान खान अल्लाह के नाम पर रखा गया है।
बातचीत के बाद अमान अपनी दिलकश शख्सियत के ज़रिए ऐना का दिल जीत लेता है और उसे शादी के लिए प्रपोज़ करता है। लेकिन अमान ने तकरीब से चंद दिन पहले शादी मनसूख कर दी और बरतानिया चला गया। सिर्फ बाद में वापस आकर उससे शादी कर लेता है जब वो उसकी मन्नत करती है। आयना की ज़िंदगी शादी के बाद तंजली का शिकार हो जाती है क्योंकि अमान उसके ख़िलाफ़ हो जाता है। वो जवाबात तलाश करना शुरू कर देती है और अमान के तकलीफ दे बचपन के बारे में पता लगाती है, जिसमें उसके वालिदैन और बहन को उसके वालिद ने कत्ल कर दिया था। उनका रिश्ता ख़त्म हो गया था, लेकिन अमान ने मीर फ़ारूक को कातिल ठहराया। वो दोनों दरिया बाग जाते हैं जहां अमान के वालिदैन को मुबैना तौर पर कत्ल कर दिया गया था। अगरचे एक साथ अब उन दोनों के मुख्तलिफ मकासिद होते हैं। ऐना के लिए अपने वालिद की बेगुनाही साबित करना, जबकि अमान के लिए अपने वालिदैन और बहन की मौत का बदला लेना। नंबर टू, इश्क-ए-ला। ड्रामा सीरियल इश्क-ए-ला में Sajal Aly ने शनाया का रोल निभाया है। कहानी का महवर इसके टाइटल इश्क-ए-ला यानी इश्क की नफ़ी से जाहिर है, जो इसके तीन मरकज़ी किरदारों की ज़िंदगी से पर्दा उठाती है, जो हर लिहाज से एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। Sajal Aly ने शनाया का किरदार निभाया है, जो कि एक हमदर्द बहादुर खातून, सहाफ़ी और समाजी कारकुन है। अजान समी खान ने इजलान का किरदार अदा किया है, जिसका ताल्लुक अशराफिया क्लास से है, लेकिन वो कामयाब बिजनेसमैन होने के साथ साथ एक खुद पसंद, मगरूर और खुदा पर यकीन ना रखने वाला नौजवान है। अजलान और शनाया का ताल्लुक दोस्ती से शुरू होकर मोहब्बत की शादी और आखिर में इश्क में तब्दील हो जाता है। तीसरा और मेरे नज़दीक सबसे अहम युमना ज़ैदी की जानिब से निभाया गया इसका का किरदार था, जो लोगों की जदोजहद की अक्कासी करता है, जो मुआशरे में निचले तबके से ताल्लुक़ रखने के बावजूद अपनी मेहनत और खुलूस से कामयाबियों की मनाजिल तय कर लेते हैं। नंबर वन, कुछ अनकही। कुछ अनकही Sajal Aly का एक ब्लॉकबस्टर ड्रामा है। Sajal Aly का ताज़ा तरीन कुछ अनकही पाकिस्तानी ड्रामा शायकीन के लिए ताज़ा हवा का सांस बन गया है। हसास सिनफी किरदार अदा करना, पुरअमन दोस्ती का मुजाहिरा, जामे और सादा कहानी जो हर कोई समझ सकता है, तमाम उम्र ग्रुपों के सामीन को आदी बनाना। सीरीज़ की तारीफ इस वक्त से हुई जब से ये पहली बार नशर हुई। ताहम डिज़ाइनर मारिया भट्ट उर्फ मारिया भी मुतासिर नहीं हुई। हाल ही में सोशल मीडिया पर ऑपरेटर ने ड्रामे की तशहीर की मजम्मत के लिए शो का स्क्रीनशॉट शेयर करने का फैसला किया। खींची गई तस्वीर उस मंजर की है जहां Sajal के कमरे में जॉयलैंड फिल्म के पोस्टर्स हमें देखने को मिलते हैं। अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी पर मारिया बी ने लिखा कि हमारे पास अब भी ऐसे ड्रामे हैं जो कि जॉयलैंड और ट्रांसजेंडर्स की हिमायत करते हैं। हम बेवकूफ़ नहीं हैं, हम समझते हैं। उन्होंने पाकिस्तानियों पर जोर दिया कि वो जागें और नए एजेंडे को देखें। पाकिस्तान की मदद करने की बजाय हम अपनी मजहबी शनाख्त बेच रहे हैं। जैसा कि नाजरीन Sajal और बिलाल अब्बास के ताज़ा तरीन सितारों की तारीफ़ करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वजूहात तलाश करते हैं। बट की ताज़ा तरीन कॉल ट्रांसजेंडर के हकूक़ के ख़िलाफ़ मुहिम का हिस्सा है। जॉयलैंड जो ट्रांसजेंडर अदाकारों को दिखाता है और ट्रांसजेंडर की मोहब्बत की कहानियाँ दिखाता है। आपका मारिया बी से मुत्तफ़िक होना ज़रूरी नहीं क्योंकि ड्रामा शानदार है। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन जो कि Sajal Aly के ड्रामास पर मुबनी था। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।